इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ, Google एकाउंट से third party access को कैसे remove करते हैं, सबसे पहले browser open करते हैं, और यहाँ type करते हैं, Gmail, Gmail पर click करते हैं, और अब यहाँ पर, जिस Google एकाउंट से third party को remove करना होता है, उसका email ID, यहाँ type करते हैं, उसके बाद, next पर click करते हैं, password, next, और अब, यहाँ click कर, manager, Google एकाउंट पर click करते हैं, आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा है, security, issues found, secure account पर click करते हैं, यहाँ लिखा है, third party access, इस पर click करते हैं, और अब, आप देख सकते हैं यहाँ पर, एक third party, Google एकाउंट के access कर रहा है, इससे remove करने के लिए, remove access पर click करते हैं, और अब यह remove हो चुका है, इसके अलावा, यहाँ लिखा है, show other to, इस पर click करते हैं, इससे remove करने के लिए, remove access पर click करते हैं, इसी तरह से, इससे भी remove कर सकते हैं, remove पर click करते हैं, और अब यह remove हो चुका है, इससे close करते हैं, इस वीडियो के अंत में, मैं आपसे यह कहना चाहता हूँ कि, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो, लाइक और शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और साथ ही, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, ताके नए वीडियो की notification मिल सके, थैंक्स पर वाचिंग, बाए